अमीरी में जन्म लेने वाला व्यक्ति, जीवन की वास्तविक्ता से परिचित नहीं हो सकता और ना ही वो रिष्टों की एहमियत को समझ पाता है। जबकि गरीबी में जीवन गुजारने वाले व्यक्ति, जीवन के हर रंग रूप से परिचित होता है, उसे रोटी की कीमत का भी पता होता है और वह रिष्टों की एहमियत को भी भलीभाती समझता है। कितना भी धनाद या व्यक्ति हो अत्वा कितना भी शक्तिशाली इंसान हो, जब तक वह खुद अपने पावों पर नहीं चलता, तब तक उसे जमीनी हकीकत का ग्यान नहीं हो सकता, कितना भी ग्यानवान व्यक्ति हो, लेकिन वह जीवन के सत्य से तब तक अवगत नहीं हो सकत जब तक वो गरीवी में जीवन व्यतीत कर रहे इंसान की व्यता को नहीं समझता जीवन के फल्स्वे को पढ़ने का मन है तो हर एक परिस्थिती में रहकर कुछ दिन बुजार लेने चाहिए पहाडों में किसी परियतक के रूप में जीवन जीना अलग बात है कुछ एक दिन स्थान ये लोगों के साथ जीवन व्यतीत करने से पहाडों में रहने वाले लोगों की दुविधा समझ में आ जाएगी इश्वर को जानने की इच्छा है तो पहले मानवी ये जीवन के हर पन्ने को पढ़ लेना चाहिए उसके पश्चात हमें इश्वरी अव्यवस्था भी समझ आने लग जाएगी हैश जय श्री कृष्णा